नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए दो बेहतरीन 7SeaterSUV की तुलना लेकर आए हैं, टाटा सफारी और HyundaiAlcazar। ये दोनों एसयूवी भारतीय बाजार में काफी लोकप्रिय हैं और एक दूसरे को कड़ी टक्कर देती हैं। तो आइए देखते हैं कि इन दोनों एसयूवी में कौन बेहतर है और आपके लिए कौन सही विकल्प है। Dimensions: टाटा सफारी की लंबाई 46 मिमी, चौड़ाई अठारह मिमी और ऊंचाई सत्रह मिमी है। वहीं HyundaiAlcazar की लंबाई चार फाइव सौ मिमी, चौड़ाई सत्रह सौ नब्बे मिमी और ऊंचाई सोलह सौ सत्तानवे मिमी है। यानी टाटा सफारी थोड़ी बड़ी और लंबी एसयूवी है। इंजन: टाटा सफारी में आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, दो डोजो लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन और 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन। वहीं HyundaiAlcazar में आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं, 1.5 लीटर टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर डीजल इंजन और 2.0 लीटर डीजल इंजन। features: दोनों एसयूवी में आपको features की भरमार मिलेगी। दोनों एसयूवी में आपको 10.85 inch touch screen infotainment system, panoramic sunroof, ventilated seats, automatic climate control, 6 airbags और बहुत कुछ मिलता है। हालांकि कुछ features टाटा सफारी में ही मिलते हैं, जैसे कि 360 डिग्री कैमरा और 6 way power adjustable driver seat. Price: Tata Safari की कीमत पंद्रह बजे पचास लाख रुपए से शुरू होती है और चौबीस लाख रुपए तक जाती है। वहीं HyundaiAlcazar की कीमत सोलह तो तीस लाख रुपए से शुरू होती है और इक्कीस पावा अस्सी लाख रुपए तक जाती है। तो दोस्तों, ये थी टाटा सफारी और HyundaiAlcazar की तुलना। दोनों एसयूवी अपने अपने फायदे और नुकसान के साथ आती हैं। आपको कौन सी एसयूवी चुननी चाहिए, ये आपकी ज़रूरतों और बजट पर निर्भर करता है। अगर आप एक बड़ी और लंबी एसयूवी की तलाश में हैं तो टाटा सफारी एक बेहतर विकल्प है। लेकिन अगर आप एक फीचर लोडेड और कीमत में किफ़ायती एसयूवी की तलाश में हैं तो HyundaiAlcazar एक बेहतर विकल्प है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। हम आपके लिए ऐसी ही और भी वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।